जय हिंद, नमस्कार शिक्षक अभ्यर्थियों, आपका स्वागत है SARVESH CLASSES KGG में। मोस्ट इंपॉर्टेंट खबर है, खबर किसके रिगार्डिंग है साथियों? आप लोगों को पता है कि PRT में जो है आपको डॉक्यूमेंट को री अपलोड करने का मौका दिया गया है। ऐसा डॉक्यूमेंट जो डॉक्यूमेंट आपका क्या है, किसी भी वजह से जिस डॉक्यूमेंट में त्रुटि है, कोई गलती हो गया, उल्टा पुल्टा अपलोड हो गया है, मार्कशीट की जगह सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट की जगह मार्कशीट अपलोड हो गया, तो क्या करना है, ओके। और आपका जाति आवासीय में अगर डिजिटल सिग्नेचर ही गायब है तो क्या करना है, तो इसके लिए आपको मौका दिया गया है री अपलोडिंग का। लेकिन आपने क्या किया, री अपलोड तो कर दिया, क्योंकि 21 से लेकर मौका है आपका 25 तक, और आज 23 हो गया और 23 का लगभग शाम हो चुका है, यानी कि 24 एक दिन कल है जो कि संडे है, तो अटेस्टेड कराने का मौका मिलेगा नहीं, सारी कार्यालय ऑफिस बंद रहेंगे। और एक दिन आपका मंडे है, यानी कि ज्यादातर छात्र क्या कर चुके हैं, अपलोड कर चुके हैं। अब क्या है कि आप अपलोड कर दिए हैं, लेकिन जब आप अपने डॉक्यूमेंट लिस्ट में जाकर देखते हैं तो आपको पुराना वाला, ब्लर वाला या फिर जो गलती था, जो बिना डिजिटल साइन वाला था, वही दिख रहा है। अब करना क्या है, तो घबराना नहीं है, आप SARVESH CLASSES KGG के साथ जुड़े हैं तो ऐसी बात बताएंगे जो कि आपका दिल खुश हो जाएगा। ओके, तो नया वही बात है, यहाँ भी वही लिखा है, नया डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए पर पुराना ही दिख रहा है, क्या करें? तो मैंने माननीय अतुल प्रसाद सर को इस रिगार्डिंग ट्वीट किया है, लेकिन अभी तक कोई ट्वीट का रिप्लाई नहीं आया है। और कोई भी अगर आपको कह रहा है कि कुछ भी अनाप शनाप बता रहा है तो उसके फेरा में मत पड़ना है, नहीं पढ़ना है, हम जो बताएंगे ऑथेंटिक बताएंगे। ओके, सबसे बड़ी बात यह है कि सीटेट फेल वाले आउट हो गए हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि सीटेट में फेल हो चुके हैं। ओके, इस बार पिछले बार से भी कम लगभग 4% बच्चे ही बिहार में सीटेट क्वालिफाई कर रहे हैं। और एपियरिंग में लगभग 50 से 60 हजार बच्चे ऐसे हैं जो एपियरिंग में सीटेट का एक फॉर्म भरे थे BPSC TRE का, लेकिन उसमें से कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो कि एग्जाम में एपियर नहीं हुए, क्योंकि उन्हें पहले ही लग गया कि हम सीटेट में क्या हो रहे हैं, फेल हो रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन तो दे दिया गया था। उन्होंने क्या किया, बहुत सारे सोर्सों से मिलाकर कंफर्म कर लिया। लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चे बैठे और अब वो, वो क्या है, बी, BPSC TRE में, BPSC TRE में, टीआरई में उनका अच्छा मार्क्स आ रहा है, ठीक ना। लेकिन वो क्या है, सीटीईटी सीटेट में क्या कर रहे हैं, फेल कर रहे हैं। मतलब रिजर्व क्राइटेरिया में भी जैसे ईबीसी ओबीसी को 82 चाहिए, जनरल को 90 चाहिए, तो नहीं आ रहा है, तो इसके बारे में भी बताएंगे। लेकिन सबसे पहले और BPSC TRE phase 2 का एग्जाम डेट भी आउट हो चुका है, इसके बारे में भी बताएंगे। तो सबसे पहले ये है आपका कि नया डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया गया है पर पुराना ही दिख रहा है, क्या करें? तो साथियों आपको इस तरह से पता है, जब आप बीपीएससी के पोर्टल पे खोलते हैं, ओके, एक सेकेंड।
ओके, तो जब आप खोलते हैं आपको इस तरह से दिखता है। ओके, यहाँ पर आपका कैंडिडेट का नेम, उसके बाद father's name, mother name, husband name, जो भी है, मोबाइल नंबर, सब कुछ दिखता है। और यहाँ पर नीचे आपको दिख रहा है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको दिख रहा है क्या चीज कि डाउनलोड अपलोडेड डॉक्यूमेंट, जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड किए हैं यहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट सही है या गलत। तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपका डॉक्यूमेंट क्या है, सही है अथवा गलत है, जो भी है आप क्या कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं साथियों। ओके ठीक, लेकिन उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से अपडेट डॉक्यूमेंट में जाना है। इस तरह से आप पहले अपना डॉक्यूमेंट देख सकते हैं। आपको पता है कि टीआरई में आपको सात डॉक्यूमेंट चाहिए PRT के लिए। आधार कार्ड आपका होना चाहिए, रिजर्वेशन क्राइटेरिया, उसके बाद रेसिडेंशियल अगर आप बिहार से हैं तो, अगर आप यूपी से या कहीं और से तो ये दो सर्टिफिकेट आपका रिड्यूस हो जाएगा। उसके बाद C TET B TET paper one, तो सी टेट ही होगा, बी टेट तो 2013 में हुआ था शायद। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ के लिए आपका टेन प्लस टेन का सर्टिफिकेट, उसके बाद एजुकेशनल सर्टिफिकेट यानी कि ट्वेल्थ का। और मान लीजिए कोई यूपी वाले हैं तो यूपी में ग्रेजुएशन प्लस डी बी एड होता है, डी एल एड होता है सॉरी, तो अगर वो ग्रेजुएशन का अपलोड कर दिए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो यूपी वाले और बीएड एमएड का डिग्री, ठीक ना, और यहाँ आपका डॉक्यूमेंट, ये सारा कुछ क्या है आपका सीटेट पेपर वन क्लियर है, सब कुछ आपका डॉक्यूमेंट सही है। आप यहाँ से बारी बारी से अपलोड करके देख लीजिए, अगर आपका सब कुछ क्लियर है तो कुछ भी री अपलोड करने का जरूरत नहीं है। हमारे पास कुछ बच्चों का आया अक्सर हम लोग क्या करें, री अपलोड कर दे क्या अटेस्टेड करा के, तो बिल्कुल नहीं, आपको कोई री अपलोड नहीं करना है। जब आप री अपलोड कर देते हैं आपका इस तरह से खुलता है डाउन कहाँ पे, तो यहाँ आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपडेशन में, डॉक्यूमेंट अपडेट में यहाँ पर जाइएगा, इसको क्लिक कीजिएगा, इस तरह का आपका खुलेगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना डॉक्यूमेंट जिससे अटेस्टेड कराए हैं, जैसे मान लीजिए आप किससे SARVESH SIR से अटेस्टेड कराए, तो यहाँ पे मेरा नाम, यहाँ पे पोस्ट लिख देना है कि पोस्ट क्या है, तो मान लीजिए हेडमास्टर ऑफ किसी भी हाई स्कूल विद्यालय का नाम लिख देना है, या फिर किसी भी अधिकारी से किया और उसका जिला लिख देना है, कहाँ पदस्थापित है। यहाँ उनका मोबाइल नंबर, यहाँ डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना। अपलोड होने के बाद यहाँ आपको दिख जाएगा, तो यहाँ आपको देख लेना है। जब आपने सब कुछ देख लिया तो यहाँ सबमिट बटन पे क्लिक कर दिए और लिखा गया thanks your document are submit. लेकिन जब आप फिर वापस यहाँ जाइएगा, क्लिक कीजिएगा, तो आपका जो पुराना वाला अपलोडेड है वही दिखेगा। तो डोंट वरी, ऐसा सबके साथ हो रहा है, किसी किसी एक व्यक्ति, कोई भी ऐसा लड़का नहीं है जिसका री अपलोड करने के बाद क्या है, नया डॉक्यूमेंट दिख रहा है। यानी कि साफ है आपका नया डॉक्यूमेंट जो है वो री अपलोड होके कहाँ है, तो सर्वर में सेव हो जा रहा है। जब आप document verification के लिए जाइएगा तो हो सकता है वो डॉक्यूमेंट खुले या किसी सर्वर विलेज की वजह से, साइट प्रॉब्लम की वजह से अभी अपलोड नहीं हुआ है, कुछ दिन बाद होगा, लेकिन आपने सबमिट कर दिया, सबमिट हो गया है तो आपका सेव हो गया। इसलिए आप लोग चिंता नहीं करना है आपको कि मेरा नहीं हुआ, नहीं दिख रहा है, हो गया है। और एक बात याद रखिएगा कि दोबारा मत कीजिएगा, या बार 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 नहीं करना, ये नहीं कि बार बार क्या कर रहे हैं, नहीं दिख रहा तो अपलोड किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, इससे बचिएगा, ओके, नहीं तो आपको समस्याएं हो जाएगी, ठीक है ना साथियों। ये आपका जो था डॉक्यूमेंट री अपलोड को लेकर जो कंसर्न है सभी बच्चों को कि अपलोड कर दिए दिख नहीं रहा तो नहीं दिख रहा है, डोंट वरी। अब अगला खबर है कि सी टेट में फेल हो गए। आपको पता है कि सी टेट में जो अपियरिंग वाले थे वो सत्तर हज़ार प्लस बच्चे क्या थे, सी टेट और डीएलएड अपियरिंग बच्चे लगभग सत्तर हज़ार के आसपास इसमें क्या हुए थे, अपियर हुए थे। तो डीएलएड में तो ज़्यादातर पास कर गए हैं, लेकिन कुछ बच्चों का क्या है, कुछ बच्चों का बैक लग गया है किसी न किसी पेपर में, तो स्क्रूटनी का डेट आ गया है। आप लोग स्क्रूटनी के लिए अप्लाई कर दिए होंगे, तेईस तक ही डेट था, आज डेट समाप्त होने वाला है, ओके। तो स्क्रूटनी में अगर एक दो नंबर होगा तो बढ़ जाएगा, नहीं तो नहीं बढ़ेगा, जिसका नहीं बढ़ेगा वो आउट है, ओके। और उनको सिक्स टू एट में भी मौका नहीं मिलेगा। और सबसे बड़ी बात है क्या चीज़ साथियों, जो यहाँ पे जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि सी टेट में, सी टेट का मार्क्स क्या आ गया, आंसर की आ गया। अब रिजल्ट भी अट्ठाईस को आ जाएगा, जैसा कहा जा रहा है कि अट्ठाईस सितंबर को, अट्ठाईस सितंबर को रिजल्ट आ जाएगा। और जितने भी सी टेट अपियरिंग वाले हैं, ओके, तो उनको यहाँ पर कोई भी अगर सी टेट अपियरिंग वाले और डीएलएड अपियरिंग वाले हैं तो उन्होंने जो अपलोड किया है वही रखना है, ये नहीं कि आप सी टेट सी टेट अपियरिंग है या डीएलएड अपियरिंग है और आपका रिजल्ट या मार्कशीट आ गया तो आप यहाँ डाल दीजिए। उसके लिए अलग से जब मौका दिया जाएगा तभी डालना है, अभी कुछ भी नया नहीं डालना है, नहीं तो आप मैनिपुलेशन हेरा फेरी में फंस सकते हैं और आप अपनी पात्रता को खो सकते हैं साथियों, ओके। सब और जिसका भी मान लीजिए स्पेलिंग स्पेलिंग मिस्टेक है तो सोचते हैं नया सर्टिफिकेट अपलोड कर दे, तो नया नहीं करना है। जैसे ई डब्ल्यू एस या आवासीय या जाति किसी में स्पेलिंग मिस्टेक है कुछ भी, तो कुछ भी नया अपलोड नहीं करना, उसके लिए हाफी डिफीट बनाना पड़ेगा एग्जाम से पहले, ठीक। तो सी टेट वाले लगभग जो है वो अट्ठाईस सितंबर को रिजल्ट आएगा और इसमें लगभग फोर परसेंट ही बच्चे इस बार भी पास कर रहे हैं, बहुत कम रेशियो है क्योंकि इस बार क्वेश्चन का लेवल थोड़ा अप था। इस वजह से क्या है कि बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी बाहर हो रहे हैं, लगभग पचास हज़ार के बच्चे क्या है बाहर हो रहे हैं, और डीएलएड वाले तो हैं ही, साथ साथ बीएड वाले भी हैं, ओके। तो ये भी एक आपका इंपॉर्टेंट खबर था, ठीक। और सबसे बड़ी बात है कि BPSC TRE के लिए जो है BPSC TRE phase two exam date out कर दिया गया है। एग्जाम डेट कब होगा तो आइए हम इस पर अभी थोड़ा देर पहले ही आपको वीडियो बना के बता दिए है सब कुछ, ओके साथियों। यहाँ देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है बी ब्रेकिंग न्यूज, शुक्रवार को हुए बीपीएससी के अध्यक्ष और शिक्षा विभाग के बैठक में निर्णय लिया गया है। उन्नीस अक्टूबर से अध्यापक भर्ती परीक्षा के दूसरे दौर के लिए आवेदन लिए जाएंगे, यानी कि पंद्रह अक्टूबर तक आपका क्या आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा बीपीएससी।
टीआरई वन का, ओके, और उसके बाद टीआरई टू का आवेदन लिया जाएगा। पचास प्रतिशत महिलाओं का आरक्षण दिया जा रहा है, ओके। नौ, उसके बाद नौ नवंबर तक आवेदन होगा, ठीक है ना साथियों। और आपका जो है ये दो से पाँच दिसंबर तक परीक्षाएं होगी और जनवरी में आपका क्या होगा, जनवरी में आपका 25 जनवरी तक रिजल्ट दे दिया जाएगा और टीआरई वन वाले को 25 जनवरी तक ज्वाइनिंग दे दिया जाएगा, ठीक है ना साथियों। स्पष्ट आदेश दिया है कि आगामी चुनाव के आचार संहिता लागू होने से पहले BPSC TRE का जो है रिजल्ट वो क्लियर हो जाएगा, ओके। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट खबर थी, एग्जाम डेट आ गया है और आपको आपको पता है कि बीपीएससी या जो शिक्षा विभाग है वो जो कहता है वो करता है। उसने कहा था कि 24 अगस्त को एग्जाम होगी, 24 अगस्त को, तो कितना भी झंझावात आया, आ, सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया, NCTE का आदेश आया, कुछ भी आया है, लेकिन एग्जाम 24 अगस्त को हो गया है। रिजल्ट में भले डीएलए हो रहा है, वो विभिन्न कारणों की वजह से हो रहा है, क्योंकि इस बार पहली बार था, बहुत सारी गलतियां हुई है छात्रों को। तो माननीय अतुल प्रसाद जी जो कि उदार दिल के व्यक्ति हैं, वो बार बार आपको सुधार का मौका दे रहे हैं, ओके। लेकिन फेज टू में आपको इतना सुधार उधार का मौका नहीं मिलेगा। आप लोग जिनके पास सर्टिफिकेट नहीं है, आवासीय नहीं है, ईडब्ल्यूएस नहीं है, सीटेट जाति नहीं है, कुछ भी सर्टिफिकेट का ब्लीचिंग है, वो सब ग्रेजुएशन का मार्क सर्टिफिकेट नहीं है, तो वो सब आप लोग ला के रखिएगा। और हमें बहुत बच्चे पूछ रहे हैं कि सर या डीएलएड वाले होंगे अपियरिंग, तो जी डीएलएड प्लस आपका क्या है, बीएड है, प्लस आपका सीटेट पेपर टू है, तो आप हंड्रेड परसेंट क्या है, hundred percent six to eight के लिए, सिक्स टू एट के लिए क्या है, एलिजिबल है। आप सिक्स टू एट में अपियरिंग भर सकते हैं, ओके, हंड्रेड परसेंट। लेकिन अभी जब तक आयोग का नोटिस नहीं आएगा, हो सकता है कि आयोग का दे कि जो मतलब ये वाला है DElEd plus BA, sorry DElEd plus BA नहीं, बीएड नहीं, बीए, डीएलएड प्लस बीए या ऑनर्स यानी ग्रेजुएशन, ठीक है ना, या बीए बीएससी कुछ भी हो सकता है, तो बीए सोच के घबराइएगा मत। और सीटेट पेपर टू हो सकता है कहे कि आप लोग मत भरिए क्योंकि हम जो है तो इसमें दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि इसका तो एलिजिबिलिटी है सिक्स टू एट का कि आप भर सकते हैं, अगर आप एग्जाम क्वालिफाई कीजिएगा तो भरिएगा, तो हंड्रेड परसेंट चांस है कि आपको मौका डीएलएड वाले जो ग्रेजुएट है उनको मौका मिले, या और इसमें जो है फॉर्म आठ लाख के आसपास गिर जाएगा क्योंकि ऑल इंडिया का है और इसमें पेमेंट भी ठीक ठाक है, ठीक ना। तो सबसे ज़्यादा बड़ी बात क्या है कि अभी रोस्टर सिर्फ क्लियर नहीं हुआ, रोस्टर जिला में भेजा गया क्लियरेंस के लिए, जैसे क्लियर होता है वैकेंसी आएगी, लेकिन वैकेंसी आने से पहले एग्जाम डेट इसलिए दे दिया गया है ताकि आप पढ़ते रहिए और अपने सिलेक्शन के मार्ग को प्रशस्त कीजिए। और बिहार में बहुत सारी वैकेंसी आई है, जैसे कि बीपीएससी का वैकेंसी तो आया ही है, बिहार बीपीएसएससी का भी वैकेंसी आया, बिहार दरोगा का बारह सौ अट्ठासी, उसके बाद इंटर स्तरीय ten plus ten plus two, ten plus two यानी कि बी बी एसएससी की भी एसएससी की भी ग्यारह हज़ार अंठानवे वैकेंसी आई है। इन सबों वैकेंसी में GK जीएस सेम है, आपको कराया जाएगा डिटेल से। ओके, यहाँ सिर्फ इन्फॉर्मेशन नहीं, क्लासेज भी मिलता है। आपको पता है कि फेज वन में हमारे द्वारा कराया गया पचपन प्लस बॉयज में और पचहत्तर प्लस गर्ल्स में आया है। ओके, तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि आपको यहाँ बहुत कुछ मिलेगा सीखने के लिए, जानने के लिए। ओके साथियों, और हम लोग जो ये भी आपको बता दें नौ सौ राशि पोस्ट आ रहा है डिटेल में। ओके, तो ये जो खबर थी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट खबर थी आप लोगों के लिए। BPSC TRE में जो भी अपलोडेड डॉक्यूमेंट है नहीं दिख रहा है तो दोबारा अपलोड नहीं करना। अगर आपने अपलोड कर दिया है, सबमिट हो गया तो ठीक है, नया डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया पर पुराना दिख रहा है, डोंट वरी, टेंशन नहीं लेना है। सीटेट फाइल बच्चे की वजह से अब कटअप क्या हो रहा है, लो हो रहा है। और नया कटअप भी बता देते हैं, कट ऑफ, नया कट ऑफ जनरल पचपन, ओके जनरल पचपन प्लस, ये बॉयज का है, ये क्या है बॉयज, और यहाँ पे गर्ल्स का, तो गर्ल्स का जो है पैंतालीस प्लस, ठीक ना। उसके बाद आपका ई डब्ल्यू एस है, इसका जो है बावन से पचपन, और यहाँ पे क्या है बयालीस से पैंतालीस, ठीक ना। उसके बाद ओ बी सी है, इनका भी इक्यावन से चौवन और इनका इकतालीस से चौवालीस, ठीक, गर्ल्स का। ओके साथियों, और मान लीजिए जैसे ई बी सी है, ई बी सी का भी पचास से चौवन, ओके, लेकिन दिक्कत कहाँ होगा तो S C and S T, S T और एस सी का जाएगा बयालीस, चालीस, चालीस प्लस प्लस, इधर इधर जो है thirty five plus thirty five plus, okay. और आपको पता है कि बच्चे इतना ही पास करेंगे, जो भी हो सेवेंटी फाइव परसेंट ही सीट भरा जाएगा, ओके, सेवेंटी फाइव परसेंट सीट भरा जाएगा। बिकॉज रीजन ये है कि अगर कटअप को लो किया जाता है, जो कि आपका कटअप निर्धारित था, general E W S, general E W S O B C के लिए कितना था, सॉरी ओ बी सी नहीं, बाकी इसके लिए कितना चालीस परसेंट था, ओ बी सी और ई बी सी के लिए आपका थर्टी एट परसेंट के आसपास था, महिलाओं के लिए जो है थर्टी टू परसेंट था, गर्ल्स। अगर इससे कटअप डाउन किया जाता है, अगर इससे कटअप डाउन किया जाता है, अगर आप इतने में हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई कर जाइएगा तो हंड्रेड परसेंट भर देगा, ठीक है। लेकिन अगर इससे कटअप क्या होता है, कटअप कटअप मार्क्स जो निर्धारित कटअप मार्क्स था उससे डाउन होता है तो सेवेंटी फाइव परसेंट ये सीट भरा जाएगा, ओके। तो ये जो थी मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट था आपके लिए। आप बने रहिए SARVESH CLASSES KGG के साथ, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, ओके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक क्या करना है, खूब अच्छे से वीडियो को देखना है। और आप हमारे चैनल के साथ जुड़े हैं तो इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर लीजिए SARVESH CLASSES KGG को। और यहाँ जो बगल में, यहाँ जो बगल में आपका दूसरा वीडियो है उसको भी देख लीजिएगा, ओके, ताकि आप क्या कर सके, ज़्यादा जानकारी ले सके। अब हम लोग जो सात हज़ार वाला एमसीक्यू करवाए थे वो BPSC PTRE 2 के लिए भी इम्पोर्टेंट है, उसको भी देखिएगा, ओके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक कर, क्या कीजिए, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। शुभ रात्रि, सब खैर, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।